आजादी के अम्रित महुत्सफ के तहतिक केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई हर घर तिरंगा मोही में चंडिगड डाग विभाग भी अपना पूरा योगदान दे रहा है चंडिगड में लगभग सभी डाग घरों में तिरंगा मिल रहा है इसकी कीमत भी मात्र 25 रुपए रखी गई है इन तिरंगों को खरीदने के लिए डाग घरों में काफी भीड भी देखी जा रही है आपको बता दे कि सेक्टर 17 के मुख्य डाग घर में काफी भीड है डाग विभगग की माने तो अभी तक उन्होंने 4000 से ज्यादा तिरंगे बेच दिये हर वर के लोग तिरंगा खरीदने के लिए आ रही है और उनके पास स्टॉक भी कम होने लगा है इसके इलावा अभी भी तिरंगा खरीदने के लिए लोग लाइनों में लगे हुए हैं वही सेक्टर 17 के पोस्ट ओफिस में एक सेल्फी कॉर्नर भी लगाया गया है यहाँ पर तिरंगे के साथ लोग सेल्फी भी ले रहे हैं तो इसके लिए तेले रख जाल आए हैं उसमें गाते रख अपना प्रूम लोगां देरा हैं हमारे सब ही अगाते लोगां में तेरंगे मोट आपने अपने पर गदापने और इमार के पच्छे सेल्थों है तो गर पे लगाओगे घर पे लगाू के लिए पचीस लुपए का जण्डा लिये जारहा है तो घर पे लगाओगे आपको बता दे कि केंद्र सरकार आजादी केमरत महोत्सव के तहट पिछले एक साल से कई कारेक्रम आयोजित कर रही है। इन कारेक्रमों में सामाजविक कल्यान, मनुरंजन और सांस्कृति कारेक्रम भी शामिल है। इसी आजादी के अमरित महुत्सव के तहत 75 दिनों के लिए देश भर में व्यस्तों के लिए कोरोना की बूस्टर डोस भी फ्री की गई है और इसका करोडों लोग फायदा उठा रही है पंजाब केसरी टीवी के लिए च्वंडिकट से भगवत सिंग की रिपोर्ट